हेलो नमस्कार साथियों, जैसा कि आप सभी को पता है कि MORABADI मैदान RANCHI में 2016 जेटेट पास अभ्यर्थी अनशन हड़ताल पर बैठे हुए, आमरण अनशन पर बैठे हुए हैं। तो यहाँ पर विभिन्न पार्टी दल के नेता आ रहे हैं और उन्हें आश्वासन भी दे रहे हैं। जैसा कि आप स्क्रीन में देख पा रहे हैं, वर्तमान में ये बंधु तिर्की हैं जो कि यहाँ पर जो धरना स्थल है वहाँ पर पहुँचे हुए हैं। तो छात्रों से बातचीत हो रही है और यहाँ पर कल जो है वो आ, सरकार के नुमाइंदे भी यहाँ पर आए हुए थे। तो विधायक जो हैं सीता सोरेन और कांग्रेस के विधायक जो हैं वो दीपिका पांडे, ये दोनों ही यहाँ पर आए हुए थे और छात्रों से अनशन यहाँ पर तोड़वाई गई है। तो RANCHI के MORABADI मैदान में बापू वाटिका के समक्ष अब सामने अपनी मांगों को लेकर पिछले छः दिन से लगातार आंदोलनरत हैं जेटेट उत्तीर्ण अभ्यर्थी 2016 बैच के जो अभ्यर्थी हैं। तो इनकी मांग है कि अभ्यर्थियों की कि मुख्य सचिव के प्रतिनिधि से यहाँ पर इन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री, मुख्य सचिव और शिक्षा सचिव एक साथ ही अगर ये तीनों बैठकर बात करते हैं हमसे तो इस पर बुधवार को सोचेंगे हम लोग। ये अभ्यर्थियों का कहना है, इस पर हम लोग निर्णय लेंगे बुधवार के दिन को। इधर अनशन पर बैठे एक अभ्यर्थी की जो है वो स्थिति काफ़ी ख़राब हो गई है और उन्हें हॉस्पिटल ले जाने की मांग भी कर रहे हैं जो मेडिकल की टीम है। लेकिन अभ्यर्थियों का कहा अभ्यर्थियों ने कहा है कि इनकी जो जांच है वो यहीं पर की जाए, अस्पताल में न ले जाया जाए, उनकी जांच यहीं पर की जाए। तो वो जिद पर अड़े हुए हैं। और RANCHI के जो एसडीओ हैं वहाँ पर वो पहुँचे हुए थे और जैसा कि आप सभी को पता है कि कल जो है यहाँ पर सीता सोरेन और जो दीपिका पांडे हैं वो दोनों ही यहाँ पर एक साथ पहुँचे थी। सीता सोरेन ने यहाँ पर आश्वासन दिया है कि नियुक्ति प्रक्रिया जो है वो जल्द शुरू की जाएगी। तो सीता सोरेन जो है झामुमो की विधायक हैं और कांग्रेस की विधायक हैं दीपिका पांडे। इन्होंने धरना स्थल पर जो है वो वहाँ पर पहुंचकर छात्रों की समस्या सुनी। उन्होंने जेटेट वालों को मांग को जो सरकार तक पहुंचाने का आश्वासन दिया है, साथ ही कोरोना काल में उनसे अनशन समाप्त करने की अपील भी की है। तो सीता सोरेन ने कहा है कि अभ्यर्थियों की उम्र सीमा को ध्यान में रखते हुए दो माह के अंदर नियुक्ति प्रक्रिया जो है वो शुरू किया जाएगा, इस पर विचार किया जाएगा। इस संबंध में उन्होंने ट्वीट भी किया है, जैसा कि आप यहाँ पर स्क्रीन में देख पा रहे होंगे। तो यहाँ पर जो है वो आज फैसला लिया जाएगा कि आज यहाँ पर जेटेट के अभ्यर्थी मिल पाते हैं या नहीं मिल पाते हैं शिक्षा सचिव से, संयुक्त सचिव जो है वो और मुख्यमंत्री से, तो तीनों से ही यहाँ पर मिलने की संयुक्त बैठक में मांग यहाँ पर कर रहे हैं अभ्यर्थी। तो आज देखने वाली बात होती होगी यहाँ पर कि क्या ये लोग मिल पाते हैं या नहीं मिल पाते हैं और क्या आश्वासन मिलता है और किस तरह की यहाँ पर जो है वो आगे की कार्रवाई की जाएगी, ये देखने वाली बात होगी।
और ये अच्छी बात रही कि यहाँ पर जो सरकार के जो प्रतिनिधि हैं, सरकार की पार्टी से संबंध रखते हैं विधायक, वो यहाँ पर आए हैं। तो ये अच्छी खबर है और ये मैसेज सरकार तक वहाँ पर ले जाने का काम करेंगी, ऐसा हम लोग उम्मीद करते हैं। उधर होमगार्ड के जवानों का भी आंदोलन चल रहा है, अनशन चल रहा है, धरना चल रहा है। MORABADI में जैप के अभ्यर्थी और होमगार्ड के जवान का मंगलवार को आठवां दिन भी यहाँ पर धरना प्रदर्शन जारी है। धरना पर जो बैठे हैं अभ्यर्थी, उनका कहना है कि जवानों से मिलने से कुछ नेता पहुंच रहे हैं और अपनी अपनी बात आश्वासन देने के बाद वो चले जा रहे हैं। तो धरना पर बैठे अभ्यर्थियों और जवानों का कहना है कि दिन प्रतिदिन उनकी स्थिति खराब होती जा रही है, लेकिन सुनने वाला कोई नहीं है। हर दिन अलग अलग लोग आते हैं और अपनी बातें रखकर वापस चले जाते हैं। जब तक सरकार उनकी मांगे को पूरी नहीं करती है तब तक वे धरना प्रदर्शन पर जारी रखेंगे, ऐसा यहाँ पर कहना है होमगार्ड के जो जवान हैं। तो होमगार्ड के लगभग तीन जिले के लगभग यहाँ पर पहुँचे हुए हैं और RANCHI के हैं, धनबाद के हैं, लातेहार के हैं, अलग अलग ज़िले से भी यहाँ पर होमगार्ड के जवान धरना प्रदर्शन कर रहे हैं और उनका धरना प्रदर्शन जारी है। उधर PANCHAYAT SACHIV के अभ्यर्थी भी आंदोलनरत हैं और वो लोग भी अपनी मांग कर रहे हैं कि उनकी नियुक्ति प्रक्रिया जो है वो रिजल्ट प्रकाशन किया जाए और उनकी मेधा सूची जारी की जाए, ऐसा PANCHAYAT SACHIV के अभ्यर्थियों की मांग है। वे लोग भी यहाँ पर आंदोलन पर अड़े हुए हैं। तो अभी उनकी यहाँ पर जो है वो कुछ समाचार नहीं आई है, जब भी आएगी अपडेट्स तो मैं आप तक यहाँ पर पहुँचाते रहूँगा। और फिलहाल जो है यहाँ पर जेटेट अभ्यर्थियों की अनशन तुड़वाई गई है, ऐसी यहाँ पर एक बड़ी न्यूज़ निकल कर आ रही है। तो आगे आने वाले दिनों में देखने वाली बात होगी यहाँ पर कि जो आश्वासन दिया जा रहा है वो कितनी जल्दी पूरी की जा, जाती है। तो दोस्तों आगे जो भी अपडेट्स होगा हर अपडेट्स आप तक हम यहाँ पर पहुँचाते रहेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो जरूर लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए और आगे आने वाले हर अपडेट्स आपको यहाँ पर मिलती रहेगी जो भी छात्र से संबंधित यहाँ पर न्यूज होंगे।